हर हर महादेव श्री शिवाय नमस्तु प्या मित्रों आप सबी पर भगवान सिवे अपना असिरवाद सदेव बनाए रखें मित्रो यदि आप अपने जीवन में अपार धन संपदा अपार सुक सांती अपार सुक सम्रिदी यस वेभव तथा मान सम्मान की प्राप्ति चाते हैं आप चाते हैं कि आपके जीवन में नौकरी में लगातार उन्नती होती जाए तथा आपके जीवन में धन आने के अनेकों मार्ग अनेकों रास्ते खुलें इसके लावा मित्रों यदि आप व्यापार करते हैं यानि की बिजनेस करते हैं और आप बिजनेस में लगातार उन्नति यानि की ग्रोज चाते हैं तो आपको यह चमतकारी उपाय अवज से करना है मित्रों इस चमतकारी उपाय को करने से वर्षो पुरानी मनोकामनाय भी संपन्न हो जाती हैं मित्रों यदि आपने हमारी अवज पहली बार सुनी है तथा परम पुझ गुरुदेव स्री पंडित प्रदीब जी मिस्रा त्वरा बतायेगे इसी चमतकारी उपाय को रोजाना सुनकर अपने आने वाले भविश्य को बदलना चाहते हैं तो आप हमारी इस चैनल को सस्क्राइब कर लें साथ ही साथ वीडियो को भी आप अवज से सही लाइक कर दें मित्रो इस चमतकारी उपाय को करने के लिए अधिक से अधिक पीले रंग के वस्तों का ही प्रयोग करना चाहिए इसके अलावा पीले फल फूल भगवान विश्णू को आपको अरपित कर रहे है मित्रो आप एक पीले रंग का वर्ष्त लेकर यानि कि पीले रंग का एक कपड़ा लेकर उसमें आपको थोड़े से पीले फूल नारियल पीले फल हल्दी और खड़ा नमक रखकर बान देना है इन चुजों को मंदीरों की सीडियों पर आपको रखिया जाना है यानि कि इस सारी सामग्रियों को आपको मंदीर की सीडियों पर रखकर आना है इसके पस्चाद मित्रों आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये सा करने के पस्चाद आपको किसी से कुछ भी नहीं बताना है इस चमतकारी उपाय को करने से कुछी दिनों में व्यत्ती के जीवन में सुक समरिद्धी, सुक सांती एवं अपार्धन संपता के योग बनते हैं तो आसा करते हैं मित्रों हमारे दुरत दी गई है जानकारी आपको सही से समझ में आ गई होगी मिलते हैं आपके साथ ते केसी वीडियो में हर हर महादेव सिरी सिवाए नमस्तु भी हम